हेलो गाइस, मैं हूं पी आर बेनीवाल और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel P R bike technician. दोस्तों, इस bike के अंदर ये HF deluxe हीरो की बी एस सिक्स bike है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा कस्टमर में कस्टमर ने कहा है कि भाई सबसे ज़्यादा मेरे को problem आ रही है, वो आ रही है average को, मतलब बीस से पच्चीस का ही average आ रहा है इस bike के अंदर। डेली ये कस्टमर बीस पच्चीस तीस चालीस किलोमीटर चलाते हैं। तो सबसे पहले मैंने उसका एयर फिल्टर खोला, तो आप एयर फिल्टर की कंडीशन देख ही सकते हो, ऐसी एयर फिल्टर की कंडीशन हो गई है। लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि कभी भी उसका एयर फिल्टर चेंज ही नहीं हुआ है। लेकिन कंपनी बोलती है कि भाई हर सर्विस पे आप इस एयर फिल्टर को चेंज करना है, लेकिन इसमें average की जब भी हमारे bike के अंदर जब भी दिक्कत आती है तो सबसे पहले आपको एयर फिल्टर को क्लीन करना है या चेंज करना है। सबसे चेंज ही करना है आपको, सबसे बढ़िया तो चेंज करने में रहेगा आपको कि चेंज करना है उसको। और इसके बाद में हम उनकी पूरी सर्विस करने वाले हैं एकदम बढ़िया तरीके से, ओके वाली। और इसके बाद में हम इसके टैपेट की दोनों की सेटिंग्स करेंगे और स्पार्क प्लग स्पार्क प्लग को भी हम क्लीन करेंगे मशीन से एकदम बिल्कुल नीट एंड क्लीन, और थ्रॉटल बॉडी को पूरी क्लीन करेंगे। इसके बाद में हम देखेंगे भाई average कैसा आ रहा है। तो एयर फिल्टर मैंने चेंज कर रहा हूँ उसका, और थ्रॉटल बॉडी खोल रहा हूँ मैं उसका, दोनों यूटिलिटी का बॉक्स बॉक्स खोल के आपको बता रहा हूँ कि थ्रॉटल बॉडी किस तरीके से क्लीन की जाती है। दोस्तों, मैंने ऑलरेडी उसका थ्रॉटल बॉडी को बाहर निकाल दिया है, आप देख सकते हो। लेकिन थ्रॉटल बॉडी बहुत ही इसकी गंदी लग रही है मुझे, आप देख सकते हो ये ये सब क्या है, इतना सारा पार्टिकल है इसके अंदर। तो average में दिक्कत आ सकती है। कभी भी चौदह हज़ार किलोमीटर कंपनी में जब भी इसकी सर्विस हुई है तो कभी भी कंपनी में जब भी सर्विस हुई है तो उसका कभी थ्रॉटल बॉडी क्लीन हुई नहीं है बिल्कुल ही। आप देख सकते हो ये सब इसके अंदर रस्ट आया हुआ है, और रस्ट के वजह से हो सकता है bike में average कम हो जाए। तो मैं सबसे पहले आप वैसे भी इसको थ्रॉटल बॉडी को बढ़िया से क्लीन करना है तो डब्ल्यू डी फोर्टी से एकदम क्लीन नहीं हो पाएगी आपकी थ्रॉटल बॉडी, ये आपको रखना पड़ेगा साइबा का। और मैं इसके अंदर ऐसे आपको एकदम क्लीन कर सकते हैं इसे। जब भी इसके अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल है वो सब बाहर आ जाएंगे। तो अभी देख देखते होंगे आप कितनी एकदम अच्छी से अंदर से सफाई होगी इसकी, अंदर से पूरी गंदगी बाहर आ जाएगी।
अब आप देख सकते हो एकदम कितनी एकदम साफ हो गई अंदर से, नीट एंड क्लीन। मैं इस तरफ भी आपको बता देता हूँ कितना डस्ट थी इसके अंदर, एकदम क्लीन हो गई है। उसको मैं साइड में कर देता हूँ। और इसके अंदर भी देखो बहुत सारी गंदगी है, ये देखो पूरी गंदगी निकल जाएगी पूरी बार एकदम। कि थ्रॉटल बॉडी कभी भी गंदी होती है ना तो दोस्तों हो सकता है average में दिक्कत आ सकती है bike के अंदर। ये देख लो पूरा एकदम पूरा कचरा निकल रहा है इसके अंदर से, आप देख सकते हो एकदम नीट एंड पूरा क्लीन हो गया है। आप एकदम देख सकते हो पूरा क्लीन कर दिया है। तो यही तरीका है सबसे बढ़िया, थ्रॉटल बॉडी को क्लीन कर दिया, एयर फिल्टर को नया लगा दिया, उसके बाद में कभी भी average नहीं गिरेगा bike का, एकदम एक्यूरेट हो जाएगा, बिल्कुल ही एक्यूरेट होगा bike का average. अब इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पूरा क्लीन करने के बाद में हंड्रेड परसेंट आपके bike के अंदर कोई भी average के लेकर इशू रहेगा ही नहीं, भाई bike average नहीं दे रही है, average देगी देगी bike. टैपिट सेट है, स्पार्क प्लग सही है, तो bike के अंदर हंड्रेड परसेंट ही average आपको आपका bike का average ओके हो जाएगा।